हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों आज का जो चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं वो हमारा फोर्थ चैप्टर है Geography का एंड उसका नाम है एग्रीकल्चर। दोस्तों ये एग्रीकल्चर वाला चैप्टर आप लोगों को बहुत फैक्चुअल लगता है और आ, बड़ी दिक्कत होती है कि यार इसमें ढेर सारे फैक्ट्स हैं, उसको कैसे याद किया जाए। दोस्तों ट्रस्ट मी, ये चैप्टर बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़ेदार है और मैं ये बात पूरे विश्वास के साथ कर सकता हूँ। एंड आइए देखते हैं चैप्टर कैसे आसान है, क्योंकि हम लोग इसमें ना लर्निंग की ट्रिक्स शेयर करेंगे और आपको मज़ा आएगा डेफिनेटली। आइए देखते हैं चैप्टर। सो ये चैप्टर है हमारा एग्रीकल्चर। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि एग्रीकल्चर का मतलब होता क्या है। दोस्तों हम में से ज़्यादातर लोगों को लगता है कि एग्रीकल्चर का मतलब होता है केवल growing of crops and all. नहीं, ये एग्रीकल्चर की हाफ डेफिनेशन है। एग्रीकल्चर का मतलब होता है cultivating the soil, growing of crops and rearing of animals. आइए एक बार देखते हैं फटाफट। सो एग्रीकल्चर मींस, सबसे पहले देखिए एग्रीकल्चर क्या है। Agriculture is the art and science of cultivating the soil. Cultivating the soil मतलब preparing the soil for sowing the seeds. For example आप देख सकते हैं। दूसरा है growing of crops, you can see. And the third is raising the livestock. Raising the livestock मतलब हुआ rearing of animals, right? So what is the complete definition of agriculture? Complete definition of agriculture is cultivating the soil. Basically agriculture is the art and science of cultivating the soil, growing of crops and rearing of farm animals, right? अगर आप लोगों को समझ में आया तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल. चलिए आगे बढ़ते हैं। Next slide talks about importance of agriculture. आइए देखते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर। दोस्तों एग्रीकल्चर की इंपॉर्टेंस से हम सभी वेल अवेयर हैं। आइए देखते हैं कि हमारी एनसीईआरटी में एग्रीकल्चर के इंपॉर्टेंस में क्या क्या पॉइंट्स हैं। सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों, India is an agriculturally important country. India एक एग्रीकल्चरली इंपॉर्टेंट कंट्री क्यों है? क्योंकि हमारी कंट्री में 47% लोग अपनी लाइवलीहुड के लिए, यानी अपनी लाइवलीहुड, लाइवलीहुड आप लोग समझते होंगे, अपनी लाइवलीहुड के लिए 47% लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं। यानी 47% लोगों की जीविका एग्रीकल्चर से चल रही है, वो खेती ही करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं और एनिमल रेयरिंग करते हैं। आइए देखते हैं कैसे। अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे 2022 एंड 2023, यानी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फाइनेंस, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, वो इकोनॉमिक सर्वे हर हर साल इशू करता है। उसके अकॉर्डिंग इंडिया का 47% पॉपुलेशन अपनी लाइवलीहुड के लिए एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। तो इसलिए इंडिया एक एग्रीकल्चरली इंपॉर्टेंट कंट्री है। पहला ये हो गया। दूसरा, agriculture is a primary activity. दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि एग्रीकल्चर एक प्राइमरी एक्टिविटी कैसे है।
For simplicity, break this step down into two separate
चलिए आगे बढ़ते हैं। Agriculture is a primary activity which produces most of the food. आज जो भी आपने अपने ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में जो भी आपने खाया है, उसमें से अगर आप देखें तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो चीज़ें एग्रीकल्चर से ही आती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने आज चपाती खाई या राइस खाया, वो तो डायरेक्टली एग्रीकल्चर से आती है। लेकिन अगर हमने चाय या कॉफ़ी में जो मिल्क इस्तेमाल किया, चाय या कॉफ़ी का जो मिल्क इस्तेमाल किया कहाँ से आता है? काउ एंड बफेलो से आती है। काउ और बफेलो क्या खाती है? फॉडर। फॉडर कहाँ से आता है? एग्रीकल्चर से आता है, राइट। तो हम लोग अपनी फूड नीड्स के लिए एग्रीकल्चर पे कंप्लीटली डिपेंडेंट हैं। आगे देखते हैं, एक तो ये हो गया, ठीक है, हमें फूड मिलता है। दूसरा, agriculture also produces raw materials for various industries. कैसे, चलिए समझते हैं दोस्तों। हम लोग शुगर केन प्रोड्यूस करते हैं, शुगर केन की क्रॉपिंग करते हैं बेसिकली। जो शुगर केन, जो पूरी शुगर इंडस्ट्री है एग्रीकल्चर पे ही तो डिपेंडेंट है। शुगर इंडस्ट्री हो गया। दूसरा हम लोग देख सकते हैं टी इंडस्ट्री हो गया, टी कॉफी इंडस्ट्री हो गया, राइट। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो गया। हम लोग और एक देख सकते हैं लेदर गुड्स इंडस्ट्री देख सकते हैं, राइट। और लेदर लेदर गुड्स इंडस्ट्री ये देखिए, इसलिए जब हम लोगों ने पढ़ा था ना कि एग्रीकल्चर क्या है, एग्रीकल्चर का मतलब केवल ग्रोइंग ऑफ क्रॉप्स नहीं होता, रेयरिंग ऑफ एनिमल्स भी होता है। अब जो एनिमल्स होते हैं उनके लेदर से हम लोग बेल्ट्स यूज करते हैं, वॉलेट एंड पर्स यूज करते हैं, राइट, शूज होता है, है ना। So leather goods industry totally उस पर डिपेंड करती है, एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड करती है, राइट। उसके बाद हमने देखा वेजिटेबल ऑयल इंडस्ट्री, खाना बनाने में वेजिटेबल ऑयल आप लोग जानते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद देखिए शुगर इंडस्ट्री, ये देखिए ट्रक्स में गन्ना भर के जा रहा है।
शुगर मिल में, राइट। तो एग्रीकल्चर इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। थर्ड पॉइंट हम लोग देखते हैं, some agricultural products like tea, coffee, spices etcetera are also exported. दोस्तों क्या होता है, जब हम टी, कॉफी और स्पाइसेस एक्सपोर्ट करते हैं तो क्या होता है, उससे फॉरेन करेंसी मिलती है, राइट। ये अपने आप में बहुत हमारी इकोनॉमी के लिए, हमारी कंट्री की इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छी बात होती है, राइट। अब फॉर एग्जांपल अगर समझें तो टी, इंडिया से टी सबसे ज़्यादा कौन सी कंट्री एक्सपोर्ट किया 2023 ईयर में? सबसे ज़्यादा किया यूनाइटेड अरब एमिरात, यूएई ने। यूएई ने इससे बहुत ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज इंडिया की इकोनॉमी में आया। उसके बाद अगर हम कॉफ़ी की बात करें तो 2023 ईयर में कॉफ़ी सबसे ज़्यादा इंपोर्ट किया इटली ने हम लोगों से। और अगर हम स्पाइसेस की बात करें तो सऊदी अरेबिया ने, हम सऊदी अरेबिया पहले नंबर पे है, स्पाइसेस हमसे खरीदता है, और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका दूसरे नंबर पे है। ये 2023 के फैक्ट्स एंड फिगर्स की बात कर रहा हूँ, राइट। इससे वैल्यूएबल फॉरेन एक्सचेंज हम लोगों को मिलता है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है, right. Now we'll move to the next slide, and next slide talks about, देखते हैं, it says agriculture is an agriculture is an age old economic activity. दोस्तों समझते हैं इसको। पहले आपको पता है कि जो अर्ली मैन है वो केव्स में रहते थे या जंगल में रहते थे। उसके बाद उन्होंने धीरे धीरे एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना शुरू किया, और फिर उन्होंने देखा कि वाटर, उन्होंने महसूस किया कि वाटर बहुत ज़रूरी आ, है जिंदा रहने के लिए। तो उन्होंने क्या किया, अपनी अपने जो एनिमल था उसकी वाटर नीड्स के लिए, खुद की वाटर नीड्स के लिए और अपनी क्रॉप्स की वाटर की नीड्स के लिए उन्होंने जो रिवर्स है उनके किनारे रहना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से उनकी वाटर, जो एनिमल्स के लिए वाटर चाहिए था, खुद के लिए, खुद के कंजम्पशन के लिए जो वाटर चाहिए था, उनके क्रॉप्स के लिए जो वाटर चाहिए था, राइट। तो एग्रीकल्चर तब से शुरू हुए हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी एग्रीकल्चर के बारे में हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, छठी क्लास में, सिक्स क्लास में आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, राइट। तो एग्रीकल्चर बहुत ही पुरानी एक्टिविटी है हमारी कंट्री में, थ्रू आउट द वर्ल्ड भी कर सकते हैं हम लोग। यहाँ पे हम केवल इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में फोकस करेंगे, राइट। तो ओवर दीज ईयर्स, यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन, यानी जब हम नदियों के किनारे अर्ली में रहा करते तब से लेकर आज तक बहुत जो एग्रीकल्चर के मेथड्स हैं उसमें बहुत सारे चेंजेस आए हैं। आइए देखते हैं। Over these years cultivation methods have changed significantly depending upon the characteristics of physical environment. What do we mean by characteristics of physical environment? इसमें आता है कि कहीं के मतलब कहीं पे लैंड कैसी है, प्लेन लैंड है, कहीं पे माउंटेनियस लैंड है, कहीं पे वैली है, कहीं पे प्लेटू है। तो ये भी एक टाइप ऑफ एग्रीकल्चर को अफेक्ट करती है। उसके बाद टेक्नोलॉजिकल नो हाउ, आप लोगों को पता है कि शुरू शुरू में जो प्लो होता है, जो बैल के पीछे हल, आपने किसान को खेत में प्लो प्लोइंग करते हुए देखा होगा, पहले जो उसका फाल होता है, यानी ये वाला एरिया प्लो का, ये जो नीचे वाला हिस्सा जो जमीन को, ये वाला हिस्सा ये जो होता है ये प्लो होता है ऐसे, राइट, ये प्लो होता है, फार्मर इसे होल्ड करता है। ये वाला जो हिस्सा होता है ये वाला पहले वुड का हुआ करता था, लेकिन जब आयरन की डिस्कवरी हुई उसके बाद ये वाला हिस्सा आयरन का बनने लगा। तो एग्रीकल्चर में काफ़ी जो प्रोड्यूस था, एग्रीकल्चर में काफ़ी अच्छा ग्रोथ आया, राइट। तो मतलब बेसिकली मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि जो टेक्नोलॉजिकल नो हाउ था, पहले यहाँ पे वुड यूज होता था, फिर बाद में आयरन की डिस्कवरी होने के बाद आयरन यूज होने लगा, राइट। इससे टेक्नोलॉजी बदल गई, एनहेंस हो गई, राइट। उसके बाद socio cultural practices. So basically ये ये पॉइंट ये बोलना चाह रहा है कि ओवर these years, यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन या जब जब अर्ली मैन रिवर्स के किनारे एग्रीकल्चर कर रहे थे तब से लेकर आज तक जो कल्टीवेशन मेथड है बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है due to three factors, the characteristics of physical environment की वजह से, टेक्नोलॉजिकल नो हाउ की वजह से एंड सोशियो कल्चरल प्रैक्टिसेस की वजह से एग्रीकल्चर में काफ़ी चेंजेस आए हैं। अब देखते हैं हम farming varies from subsistence, please ध्यान दीजिए आप लोग, इस पर क्वेश्चन बनेगा। Farming varies from subsistence to commercial. पहले समझते हैं सबसिस्टेंस मतलब क्या होता है। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब होता है फॉर वंस ओन यूज, यानी सेल्फ कंजम्पशन के लिए जब हम क्रॉप ग्रो करते हैं तो वो होता है subsistence farming. But commercial farming क्या होता है? Commercial farming is for sale, to make profit, to earn money, right. So हमने देखा कि Types Of Farming दो मेजर टाइप्स हैं, एक तो सबसिस्टेंस और दूसरा है कमर्शियल। सबसिस्टेंस के दो टाइप हैं, सबसिस्टेंस दो टाइप का है, सबसिस्टेंस फार्मिंग दो टाइप का है। एक तो है हमारा primitive primitive subsistence farming, दूसरा है हमारा इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, राइट। आप लोग देख सकते हैं primitive subsistence farming and intensive subsistence farming. Now will move to the, ये सबसिस्टेंस के दो टाइप्स हो गए, आप लोग आगे इस पे डिटेल पे पढ़ेंगे। और कमर्शियल हो गया, कमर्शियल भी हम लोग पढ़ेंगे। चलिए will move to the next slide now. Next slide में हम लोग पढ़ने वाले हैं सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब क्या होता है। प्रिमिटिव मतलब होता है एंशिएंट और ओल्ड, मींस ओल्ड मॉडल की जो फार्मिंग होती है या है उसे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस, यानी ओल्ड फैशन एग्रीकल्चर जो सेल्फ कंजम्पशन के लिए क्रॉप्स को ग्रो करता है, है, राइट। अब देखिए प्रिमिटिव सबसिस्टेंस को कुछ और नामों से जाना जाता है, आपके वन मार्क के लिए काफी इंपॉर्टेंट है कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग के लिए अदर टर्म्स क्या है। एक तो है स्लैश एंड बर्न, दूसरा है shifting cultivation, it is also known as shifting cultivation और slash and burn cultivation. So primitive subsistence के दो और टर्म्स हैं जो हमने देखा। आइए समझते हैं। तो एक बार फिर से मैं हम लोग इसे समझ लेते हैं कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग मतलब हुआ old fashion way of agriculture जिसमें crops for own consumption grow करी जाती हैं, not for sale. This type of farming is still practised in few pockets of India, specially north east में ये एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करी जाती है। और भी है जैसे मध्य प्रदेश भी है, आंध्र प्रदेश भी है, लेकिन इसके बारे में डिटेल में हम लोग आगे पढ़ेंगे। अभी हम अगला पॉइंट देखते हैं। इसमें दोस्तों क्वेश्चन बनता है what are the main features. आप लोग कंफ्यूज मत होना, मेन चाहे वो फीचर्स की बात करें चाहे कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, बात एक ही है, फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स एक ही बात है। तो इस पर तीन नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, what are the main features और characteristics of primitive subsistence farming. आइए ध्यान से इसे समझते हैं। और एक चीज और मैं बोलना चाह रहा था कि जब एक क्वेश्चन, ये इस तरह का क्वेश्चन असर्शन एंड रीजनिंग में भी आजकल आने लगा है, तो आप लोग हर पॉइंट को बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़िए और समझिए, सो दैट असर्शन और रीजनिंग वाले क्वेश्चन को अच्छे से कर सकिए, वन मार्कर में आता है। तो देखते हैं क्या मेन फीचर है। तो पहला फीचर है जो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर होती है, it is practised on small patches, on small patches of land, यानी लार्ज फील्ड नहीं होता। जैसे कमर्शियल में क्या होता है कि बड़े बड़े फील्ड्स होते हैं, इसमें क्या है कि small patches, relatively small patches पे एग्रीकल्चर होती है, पहला। दूसरा, with the help of primitive tools. Primitive tools मतलब ओल्ड एंशिएंट टूल्स जो एडवांस्ड मशीन नहीं है, जैसे आज हमारे पास ट्रैक्टर है, थ्रेशर है, हार्वेस्टर है, राइट, वो प्रिमिटिव टूल्स होते हैं। प्रिमिटिव टूल्स ये तीन है, आप लोग याद कर लीजिए।
हो, आप हो देख सकते हैं, ये ये मेनली डिगिंग के काम में आता है, हो ये है। उसके बाद दाव ये हार्वेस्टिंग के काम में आता है, यानी फसल को काटने का काम में आता है। और डिगिंग स्टिक, डिगिंग स्टिक जो है वो डीप होल या डीप, हाँ डिगिंग स्टिक जैसा इसका नाम है, डीपली डिग करने के काम में आता है। और अगर हल्का फुल्का डिग करना है, मतलब थोड़ी गहराई तक, तो उसके लिए अपना हो काम में आता है, राइट। तो ये हो गया। अच्छा, इसमें ये दो फीचर हो गए। तीसरा फीचर इसमें फैमिली एंड कम्युनिटी, उसमें बेसिकली क्या हो, फैमिली मेंबर्स आपस में मिलजुल कर खेतों में काम करते हैं। और मान लीजिए कभी कभी ऐसा भी होता है कि पड़ोसी आ गया, हेल्प कर दिया आपकी खेती में, आपका आपकी आपकी क्रॉप को हार्वेस्ट करने में, या आपकी क्रॉप या तो फील्ड तैयार करने में, क्लियर करने में। उसी तरीके से जब आपका आपका सोइंग हो, मतलब आपके खेत में काम खत्म हो गया तो आपने आ, अपने पड़ोसी के खेत में जाके हेल्प कर दी। तो बेसिकली इसमें बाहर से लेबर हायर नहीं किया जाता, इसमें फैमिली मेंबर्स ही मिल करके या पड़ोसी से हेल्प लेकर के आ, काम चलाया जाता है। तो फैमिली और कम्युनिटी लेबर से ही काम चलाया जाता है, बाहर के लेबर, पैसे दे के लेबर हायर नहीं किए जाते। चौथा फीचर क्या है, this type of farming depends upon monsoon. Basically basically irrigation के लिए कैनल्स और ट्यूबवेल्स या पंपिंग सेट्स का इस्तेमाल नहीं होता, ये मॉनसून इंद्र देवता की कृपा पे डिपेंड करते हैं। Monsoon and natural fertility of the soil, natural fertility of the soil पर डिपेंड करते हैं ये लोग। फर्टिलाइजर्स लाइक यूरिया या डाई, इस तरीके की जो केमिकल फर्टिलाइजर्स होते हैं उनको ये यूज नहीं करते हैं। एंड एक चीज और है, suitability of the other environmental conditions to the crops grown. जो क्रॉप जो क्रॉप्स ये लोग ग्रो कर रहे हैं उसके लिए सूटेबल वेदर कंडीशंस भी होनी चाहिए। बेसिकली इसमें uh, कौन कौन से क्रॉप ग्रो करते हैं, आइए एक बार देख लेते हैं। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करते हैं, इसमें मेनली एक तो हम लोग देख सकते हैं कसावा, कसावा कसावा ग्रो करते हैं, यैम ग्रो करते हैं। अभी बताता हूं आप लोगों को बहुत हंसी आएगी सुन करके। कसावा, और इसको हम लोग भी खाते हैं अपने घरों में। कसावा हो गया, यैम हो गया, और मिलेट। मिलेट आप लोग दोस्तों अगर ध्यान दीजिए, मिलेट मिलेट एक ऐसा क्रॉप है, इसके लिए इरिगेशन की जरूरत ही नहीं पड़ती। मिलेट के लिए इरिगेशन की जरूरत नहीं पड़ती, जैसे वीट और राइस के लिए बहुत ज़्यादा इरिगेशन की जरूरत पड़ती है, राइट। अब ये लोग जंगल में रहते हैं, वहाँ पे ट्यूबवेल ट्यूबवेल और कैनल थोड़ी होती है। अब देखो कैसावा, ये जो कैसावा होती है, आप लोगों को, आप लोग अपने घर में आ, अपनी मम्मा से जरूर बात करिएगा। साबूदाना एक वाइट कलर का ये आ, गोली जैसा, मतलब गोली जैसा राउंड शेप का होता है, वाइट कलर का साबूदाना। साबूदाने की खिचड़ी भी लोग खाते हैं, तो साबूदाना हो गया, कसावा से ही बनता है। और यैम, यैम को हिंदी में बोलते हैं सूरन। नॉर्थ इंडिया में काफ़ी एलिफेंट यैम भी बोलते हैं इसे, आप लोग गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं। इसको भी पानी की बिल्कुल, कैसावा और यैम दोनों को पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती। आप सीड आप ज़मीन में डाल दो, अपने आप ही तैयार हो जाते हैं, राइट। तो ये मेन क्रॉप्स हैं जो ग्रो करी जाती हैं सबसिस्टेंस, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग में। Now will move to the next <coughs> slide and next slide talks about कि जो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग में slash and burn, slash and burn practice किया जाता है, इसकी प्रोसेस क्या होती है। मींस एक्चुअली में स्लैश एंड बर्न या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस कैसे करते हैं, आइए देखते हैं क्या प्रोसेस होती है। सबसे पहले क्या करते हैं, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर है तो हम जानते हैं पहले से ही। पहले क्या करते हैं, सबसे पहले clear a patch of land. कैसे क्लियर करते हैं पैच ऑफ लैंड को? मान लीजिए वहां पे प्लांट्स हैं या ट्रीज हैं, उनको काट देंगे और दे विल वेट कि जब तक वो ड्राई ना हो जाए, जब कंप्लीटली वो ड्राई हो जाता है उसको जला देते हैं। इसलिए slash means cutting of plants and trees हो गया, और बर्न मीन्स उनको जब वो सूख हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, उनको जला देते हैं। इससे जो ऐश निकलती है यानी जो राख निकलती है वो सॉइल में बहुत न्यूट्रिएंट ऐड करती है, क्योंकि लोग फर्टिलाइजर तो यूज नहीं करते हैं, तो वो राख बड़े काम की आती है। एक बार देख सकते हैं, देखिए एक, एक पैच ऑफ लैंड को क्लियर किया ट्रीज और बुशेस को काट करके, उसके बाद जब वो ड्राई हो गए तो उसमें फायर लगा दी। इसके बाद एशेस जो ज़मीन पर पड़ी हैं ये सॉइल के लिए न्यूट्रिएंट का काम करते हैं, सॉइल को फर्टाइल बनाती हैं। आइए देखते हैं हम कैसे प्रैक्टिस करते हैं। Farmers clear a patch of land and produce cereals and other food crop, जो ग्रो करना होता है। और ये क्या किसके लिए ग्रो करते हैं? सस्टेन देयर फैमिली, you know, अपनी फैमिली के you know खर्चे भर के लिए इनको ग्रो करना होता है। They don't want to earn money, they don't want to sell, right. Actually उतना ज़्यादा होता ही नहीं। When the soil fertility decreases, मान लीजिए इस पैच ऑफ लैंड की अब एक बार एक क्रॉप ले ली, दो क्रॉप ले ली, उसके बाद उसमें से क्रॉप नहीं ले सकते क्योंकि सॉइल की फर्टिलिटी खत्म हो गई। तो क्या करेंगे, अगेन उस, उस प्लेस को छोड़ देंगे और दूसरी जगह चले जाएंगे, वहाँ के ट्रीज एंड बुशेस एंड प्लांट्स को काटेंगे, ड्राई करेंगे, उनको आग लगा देंगे, फिर वहाँ पे फिर एग्रीकल्चर करेंगे। और तब तक जो पिछला वाला था एक या दो साल में वो अपने आप वहाँ पे ट्रीज एंड बुशेस ग्रो हो जाती हैं, वो रिप्लेनिश कर लेता है अपने आप को, अपनी खोई हुई ताकत को वहाँ की सॉइल फिर से पा जाती है, नेचुरली वो रिप्लेनिश्ड हो जाती है, फर्टाइल हो जाती है, समझते हैं। तो decrease the farmer shift, shift and clear a fresh patch of land for cultivation. Now तीसरा पॉइंट देखते हैं, दिस टाइप ऑफ शिफ्टिंग, यही एक रीजन है कि जब इसको शिफ्टिंग एग्रीकल्चर क्यों कहते हैं, slash and burn, primitive subsistence farming को स्लैश एंड बर्न क्यों कहते हैं, ये तो पता चल गया आपको, राइट। इसको शिफ्टिंग एग्रीकल्चर क्यों कहते हैं? इसको शिफ्टिंग एग्रीकल्चर या शिफ्टिंग कल्टीवेशन इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि जब उस पर्टिकुलर पैच ऑफ लैंड की फर्टिलिटी कम हो गई या खत्म हो गई तो दूसरी जगह शिफ्ट कर गए, इसीलिए इसको शिफ्टिंग एग्रीकल्चर या कल्टीवेशन भी कहा जाता है। <clears throat> नाउ अब हम फोर्थ पॉइंट देखते हैं।
राइट। फोर्थ पॉइंट है land productivity in this type of agriculture is low. जाहिर सी बात है कि न तो इरिगेशन की अच्छी फैसिलिटीज है और न ही केमिकल फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं, राइट। तो जो प्रोडक्टिविटी, जो आउटपुट होता है एग्रीकल्चर में बहुत कम होता है। Land productivity in this type of agriculture is low as the farmer does not use fertilizers and other modern inputs which we normally, जो आज के इंडिया के फार्मर हैं वो फार्मर्स हैं वो यूज करते हैं, बट ये लोग जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस करते हैं, यानी प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर के जो लोग प्रैक्टिस करते हैं वो लोग नहीं यूज करते हैं, इसलिए एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी यानी आउटपुट बहुत कम होता है। Now now will move to the next slide and it talks about, ये काफी इंपॉर्टेंट है, आइए देखते हैं। इसमें ना आप लोगों को बहुत दिक्कत भी होती है। मैंने आपसे वीडियो के शुरुआत में प्रॉमिस किया था कि लर्निंग की अच्छी अच्छी ट्रिक्स हैं, आइए देखते हैं, आप लोगों को लर्न हो जाएगा, बहुत ईजिली लर्न हो जाएगा। पहले देखते हैं ये जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है या स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर है या प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग है, इंडिया के किस स्टेट में प्रैक्टिस करी जाती है और उस पर्टिकुलर स्टेट में उसका नाम क्या है। तो इसके लिए ना हमने ये जो मैप बनाया हुआ है, ये मैप बहुत ही यूजफुल है। देखिए सबसे पहले हम <laughs> नॉर्थ से शुरू करेंगे। ये तो नेपाल हो गया। देखिए ये जो हिमालयन बेल्ट है, इसको हम लोग हिमालयन बेल्ट बोलेंगे। जो हिमालय हिमालयन बेल्ट में जो ये एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करी जाती है अपने प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग को, जिसे झूमिंग भी बोलते हैं, जूमिंग, इसको जूमिंग भी बोलते हैं, J H U double M I N G, jhuming, right. तो हिमालयन बेल्ट में, हिमालयन बेल्ट में इसे जूमिंग एग्रीकल्चर को खिल नाम से जानते हैं, खिल। अब देखो हिमालय की वादी है, तो वादियां हैं तो जाहिर सी बात है फूल भी होंगे और फूल खिलते हैं, तो इस ट्रिक से आप लोग याद कर सकते हैं। देखते हैं हिमालयन बेल्ट में, देखिए it is known by different names in different parts of the country. तो हिमालयन बेल्ट में जैसा कि मैंने देखा, ये देखो हिमालयन बेल्ट हो गया तो नेपाल हो गया, तो इसे छोड़ते हैं। हिमालयन बेल्ट में इसे खिल नाम से जानते हैं। अब हिमालय बेल्ट, हिमालयन बेल्ट जैसा मैंने पहले बोला, हिमालयन बेल्ट है, हिमालय है तो वादियां होंगी, वादियां हैं तो फूल होंगे, फूल हैं तो खिलेंगे। इस तरीके से आप लोग याद कर सकते हैं कि हिमालयन बेल्ट में से खिल बोलते हैं <clears throat> झूमिंग एग्रीकल्चर को। दूसरा, it is jhuming in north, basically I am sorry मैंने थोड़ी सी गलती करी। बेसिकली जो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग है उसे हिमालयन बेल्ट में खिल बोलते हैं। और झूमिंग कहाँ कहाँ बोलते हैं? नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में। किन किन नॉर्थ ईस्ट किन किन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में? सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में इसे झूमिंग नहीं बोलते, इसे झूमिंग कहाँ कहाँ बोलते हैं आइए देखते हैं, ध्यान से देखते हैं। <laughs> देखिए आसाम में, मेघालय में, <clears throat> मिजोरम में एंड नागालैंड में, इन चार स्टेट्स में। एक बार यहां देख लेते हैं। It is jhuming in north eastern states like Assam, Meghalaya, Mizoram and Nagaland. इसको याद करने की ना बहुत ही आसान सी ट्रिक है। देखिए देखिए झूमिंग कहां कहां बोला जाता है उसको याद करने का तरीका बता रहा हूं आप लोगों को। देखिए बहुत ध्यान से देखिए, as as Megha, as Megha and Meena, right, in states में as Megha and Meena states में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं? Jhuming, J H U double M I N G. तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। एज फॉर आसाम हो गया, मेघा फॉर मेघालय हो गया, एम आई फॉर मिजोरम हो गया, एन ए फॉर नागालैंड। तो इस तरीके इस ट्रिक से आप लोग याद कर सकते हैं। एज मेघा एंड मीना, इन स्टेट्स में क्या बोलते हैं? स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर को झूमिंग बोलते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> उसके बाद अगर हम हमने आसाम विजिट किया, ध्यान दीजिएगा आप लोग, बहुत ही अच्छी ट्रिक है, आप लोगों को सच बता रहा हूं, ध्यान से देख लो, आपको तुरंत लर्न हो जाएगा। देखिए हमने आसाम विजिट किया, हमने मेघालय विजिट किया, हमने मिजोरम विजिट किया, हमने नागालैंड विजिट किया। उसके बाद हम लोग चलेंगे मणिपुर, राइट। मणिपुर में मणिपुर में स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं? ध्यान दीजिए, मणिपुर, मणिपुर है, मणिपुर, राइट, वेट, मणिपुर है। मणिपुर में इस एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं? मणिपुर है तो दोस्तों एक छोटी सी ट्रिक है, इसे ध्यान देते हैं। देखो ये क्या होता है, पाम है हमारा, पाम, राइट। हम लोग कभी बहुत ज्यादा हंसी आती है तो हम अपने पाम से अपने मुंह को, यानी पाम से अपने माउथ को ऐसे दबाते हैं, तो पाम एंड माउथ, ध्यान दीजिए, पाम, मणिपुर में palm, P A L M, palm and mouth, M O U, इसे जरा ध्यान से समझिएगा, पाम। चलिए इसे मैं कैपिटल में लिख देता हूं, तब आप लोगों को ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। ये मणिपुर, मणिपुर में से शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं? देखिए P A L M, palm हो गया, उसके बाद माउथ, माउथ इसी एम से mouth, M O U, right. इसे देखिए पाम राइट। हमारा ये पाम हो गया। अब ये हो गया एम ओ you, mouth का हम लोगों ने, माउथ का हम लोगों ने एम ओ यू ले लिया। अब देखिए इस ट्रिक से कैसे लर्न करते हैं इसे, फिर से लिखते हैं इसे। हमने पी लिखा, हमने ए लिखा, अब एल नहीं लिखेंगे, एम लिखेंगे। एम लिखा, अब एल को यहां लगा दो और ओ यू को यहां लगा दो, ये निकल आया आपको पैमलू। देखिए यहां पे लिखा हुआ है पैमलू। मणिपुर में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं? पैमलू। चलिए अब मणिपुर हो गया हमारा सारा, नॉर्थ ईस्ट कवर हो गया। नॉर्थ ईस्ट से अब हम देखिए, नॉर्थ ईस्ट से हम पहुंचेंगे झारखंड। अब हम आ गए झारखंड। बहुत ध्यान से देखिए, लर्न हो जाएगा आपको। झारखंड में से क्या बोलते हैं? कुरुवा। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर को, एग्रीकल्चर को झारखंड में क्या बोलते हैं? कुरुवा। <clears throat> अब झारखंड से हम लोग चलेंगे, झारखंड से हम लोग चलेंगे उड़ीसा की तरफ। ओडिशा, ओडिशा में क्या बोलते हैं इसे? बहुत ही आसान है, देखिए ओडिशा में क्या बोलते हैं? पामा, डाबी और कोमन और ब्रिंग इन, ब्रिंगा इन ओडिशा। बहुत ही आसान से, ध्यान से समझिएगा, मैं लर्न करा दूंगा, बस ध्यान से आप देख लीजिए बस। देखिए इसको ओडिशा में क्या बोलते हैं, ध्यान दीजिए। ब्रिंगा का हम लोग करेंगे ब्रिंग अ, थोड़ा सा फनी है बट लर्न हो जाएगा। ब्रिंगा को हम लोगों ने ब्रिंग अ, ब्रिंग और ए को अलग कर दिया। ब्रिंग अ क्या, ब्रिंग अ पा, कैपिटल में लिख रहा हूं, पा मा, ब्रिंग अ पामा। डाबी को ना थोड़ी देर के लिए हम लोग डाबी को डी ए बी आई है ना, लेकिन इसको हम थोड़ी देर के लिए हम लोग पढ़ते हैं डाबी नहीं, दादी पढ़ते हैं। बी को हम लोग डी पढ़ लेते हैं। देखिए इससे कैसे लर्न हो रहा है। देखिए ब्रिंगा को हमने बना दिया ब्रिंग अ, पा मीन्स पिताजी पापा, माँ मीन्स माताजी, ये क्या हो गया दादा दादी। ब्रिंग अ पापा माताजी मामा दादी, और ये देखो और, और ये क्या है, और कोमन, ये क्या है कोमन, देखते हैं यहां से को म न, तो हम कुछ समय के लिए इसके कोमन की जगह इसे हम एल मान लेते हैं, कोमल। तो एक सेंटेंस बन गया कि ओडिशा में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, बहुत ध्यान से समझिए। ब्रिंग अ पा माँ यानी पापा, माँ यानी मम्मी, दादी यानी दाबी, और कोमल, कोमल को मैंने क्या कर दिया कोमन। तो इसे कैसे याद करेंगे, ओडिशा में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को, ओडिशा में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, ब्रिंग अ पा मा दादी यानी दा बी और कोमल यानी कोमन, लर्न हो गया आपको। <clears throat> नेक्स्ट हम समझते हैं। अब यहां से ओडिशा, हमारा झारखंड हो गया, ओडिशा, ओडिशा से हम लोग चले आते हैं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में इसे क्या बोलते हैं, लर्न हो जाएगा, ध्यान से सुन लीजिए बस आप लोग। पोडू, देखो पोडू वर्ड थोड़ा अजीब सा लग रहा है, आप लोग फोड़ू, फोड़ू वर्ड से ज्यादा परिचित हैं आप लोग। फोड़ू, फोड़ू की स्पेलिंग क्या होगी, आप लोग बोलते हैं ना भाई क्या भाई ये बड़ी फोड़ू पिक्चर थी, P H O add P H O D U. देखिए अब जो पोडू है, पोडू में केवल एच लगा दिया मैंने, क्या बन गया, फोड़ू। आप लोग बोलते हैं भाई क्या फोड़ू पिक्चर है, फोड़ू। और पेन, पेन से आप लोग लिखते हो, पेन से आप लोग लिखते हो पेन डा। इसे फोड़ू बना लो थोड़े टाइम के लिए, बट याद रखना इसमें एच हटा दोगे, जैसे एच हटाओगे क्या हो जाएगा, पोडू या पेंडा। पेंडा, पेन से आप लोग लिखते हो पेन डा, आप लोग बोलते हैं ना पेन दे भाई, दे नहीं दा, पेंडा। फोड़ू यानी पोडू, पेंदे यानी पेंडा। आंध्र प्रदेश में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को यही बोलते हैं, फोड़ू एंड पेंडा। इसको फिर एच हटा के पोडू और पेंदे को पेंडा बना सकते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। ये देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब हम लोग आंध्र प्रदेश तक आ गए हैं। आंध्र प्रदेश के बाद हम लोग कहाँ चलेंगे, देखो हम लोग कैसे आए हैं, एक बार ध्यान से। यहां से निकल के पहले हमने झारखंड गए जहां कुरुआ था, उड़ीसा गए हम लोग जहां पे हम लोगों ने क्या पढ़ा, पा मा दाबी यानी दादी और कोमन यानी कोमल। <clears throat> उसके बाद हम आंध्र प्रदेश में आ गए जहां पे हम लोगों ने फोड़ू किया और पेन पेंदे यानी पेंडा किया। उसके बाद हम लोग आंध्र प्रदेश के बाद हम लोग छत्तीसगढ़ में जाएंगे। छत्तीसगढ़ बहुत आसान है। ये देखो दीपा है, एक प्यारी सी गुड़िया है दीपा। दीपा को बस्तर और अंडमान एंड निकोबार घूमना बहुत अच्छा लगता है। यानी छत्तीसगढ़ का जो बस्तर डिस्ट्रिक्ट है और अंडमान एंड निकोबार में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, दीपा। चलिए लर्न हो गया आपको। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब यहां से हम छत्तीसगढ़ से सीधे कहां जाएं, देखिए छत्तीसगढ़ से हम सीधे जाएंगे मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, <clears throat> टाइगर श्रॉफ और ऋतिक रोशन की मूवी वॉर, वॉर आपको याद होगी। और पुराने जमाने जब राजा लोग वॉर चाहते थे तो रानियां उनको तिलक लगाती थी और दही और शक्कर खिलाती थी, जाइए आप विजयी भव, आप जीत करके आइए, राइट। तो याद रखिए वार एंड दही। मध्य प्रदेश में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, वार एंड दही। दही का दहिया कर लीजिए, वार से पहले बी लगा दीजिए, बी वॉर एंड दहिया बोलते हैं, बी वॉर एंड दहिया बोला जाता है शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को मध्य प्रदेश में। इस तरीके से आपको लर्न हो सकता है, वार के लिए जाने से पहले दही और शक्कर खाते हैं, तो दही से दहिया, वार से पहले बी लगा दे, बी वार या बेवर, कुछ भी पढ़ लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, ये वाला बड़ा इंटरेस्टिंग है। उसके बाद हम लोग यहां देखिए मध्य प्रदेश से हम लोग कहां जाएंगे, ये कह रहा है कि south east Rajasthan, south east Rajasthan, right, south east Rajasthan, south eastern Rajasthan, one minute इसको हटा लेते हैं, ये यहां आ गया। हाँ अब देखते हैं, देखिए साउथ ईस्टर्न राजस्थान, ये राजस्थान हमारा, साउथ राजस्थान, ईस्टर्न इधर होगा। साउथ ईस्टर्न राजस्थान में क्या बोलते हैं शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को, इसका भी बहुत आसान सा ट्रिक है, देखिए ध्यान से देखिए, W A double L wall और tree, T R double E, south Rajasthan में, राइट, इसको बोलते हैं सदर्न ईस्टर्न, याद रखिए सदर्न ईस्टर्न राजस्थान में क्या बोलते हैं शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को, उसकी ट्रिक है। वॉल ट्री हमने लिख लिया, यानी वॉल के पास ट्री है, वॉल से एकदम लगा हुआ ट्री है। अब देखिए कैसे निकालेंगे इसे, वॉल से लगा हुआ ट्री है साउथ ईस्टर्न राजस्थान में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को, वॉल से लगा हुआ ट्री को क्या बोलेंगे, ध्यान से देखिए, डब्ल्यू ए एल वॉल निकाल लिया, एक एल कट कर दिया, उसके बाद टी आर ई ले लिया, टी आर ई ले लिया, एक ई कट कर, यानी पहले आप लिख लो, पहले आप लिखो सबसे पहले वॉल ट्री, यानी सदर्न ईस्टर्न राजस्थान में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, wall tree, W A L L T R double E, wall tree लिख लिया। वॉल ट्री लिखने के बाद वॉल का लास्ट एल हटा दो, वॉल हो जाएगा, और ट्री का लास्ट ई निकाल दो, वाइल ट्री हो गया। जब आपको वाइल ट्री निकल गया तो वाइल ट्री से हम दूसरा चीज निकाल लेंगे, एक दूसरा नाम है। अब देखो अगर हम अल्फाबेट देखें तो W से ठीक पहले क्या आता है, W से ठीक पहले V आता है, V for van, S T U V W, तो W से पहले क्या आता है, V, राइट। W की जगह V लिख दिया, V A L पूरा ऐसे उतार लिया, V A L ऐसे पूरा उतार लिया। अब यहां पे आपको क्या करना है, अब आपको यहां पे T, T को कट कर दो। अब क्या उतारा है, वैलरी, या जो भी आपको पढ़ना हो पढ़ लीजिए। इस, इस ट्रिक से देखिए आपका, ये देखिए आपका वैलरी एंड वॉल्ट्री, वॉल्ट्रे दोनों निकल आया। साउथ ईस्टर्न राजस्थान में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को जो बोलते हैं निकल आया अपने आप। वॉल्ट्री, वॉल्ट्री से वैल्ट्री निकल आया, वैल्ट्री से फिर हमने V L T R E निकाले। बेसिकली याद रखना इसमें एल कैंसिल करना है, ई कैंसिल करना है, <clears throat> एक एल एक ई, उसके बाद निकल आया था डब्ल्यू की जगह पे, डब्ल्यू से पहले वी आता, वी लिख लिया और उसमें एक टी, टी हटा दिया। इस ट्रिक से हमें ये लर्न हो गया। नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं टेंथ प्लेस पे वेस्टर्न घाट। आप लोग जानते हैं वेस्टर्न घाट, ये देखिए हो गया हमारा वेस्टर्न घाट, ये देखिए हमारा वेस्टर्न घाट हो गया, राइट। ये हो गया हमारा वेस्टर्न, वेस्टर्न घाट में, वेस्टर्न घाट में से क्या बोलते हैं, कुमारी। ये सब आप लोगों का, आप जैसे मीना कुमारी हो गया, मंजू कुमारी हो गया, लड़कियों के नाम से संदीप कुमार लड़का, कुमार लड़का होता है, कुमार लड़कों के नाम के आगे कुमार लगाते हैं, लड़कियों के नाम से पहले कुमारी लगाते हैं, तो, तो पहले से याद है आपको, राइट। तो आप लोगों ने देखो एक बार क्विक देखते हैं हम कैसे हम लोगों ने सैर करी, हम लोगों ने कैसे सैर करी। पहले पहले हम लोगों ने ये देखा एज एज मेघा एंड मीना देखा, उसके बाद मणिपुर गए, पामो माउस देखा, उसके बाद हम लोग झारखंड आए, झारखंड में कुरु देखा, उसके बाद उड़ीसा गए, उड़ीसा में हम लोगों ने ये ब्रिंग वाला देखा, उड़ीसा में हम लोगों ने, उड़ीसा में हम लोगों ने देखा था ब्रिंग अ पा मा दादी एंड कोमल देखा। उसके बाद हम लोगों ने आंध्र प्रदेश गए, आंध्र प्रदेश में हम लोगों ने फोड़ू देखा, आंध्र प्रदेश में हम लोगों ने फोड़ू और पेन लिखने वाला पेन, फोड़ू और पेंडा देखा। उसके बाद हम लोग फिर लौट आए छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में हम लोगों ने छत्तीसगढ़ और अंडमान और निकोबार, अंडमान और निकोबार हमने दीपा को शौक है छत्तीसगढ़ का बस्तर और अंडमान और निकोबार घूमने का। उसके बाद हमने मध्य प्रदेश देखा, मध्य प्रदेश में वार पे जाने से पहले दही खाया, बी वार एंड दहिया हो गया। उसके बाद सदर्न ईस्टर्न राजस्थान में हम लोगों ने क्या देखा, सदर्न ईस्टर्न राजस्थान में हम लोगों ने देखा था वॉल ट्री एंड वॉलरी। उसके बाद अपना <coughs> वेस्टर्न घाट्स में हम लोगों ने कुमारी देखा। चलिए हमारा ये हो गया। नेक्स्ट स्लाइड पे चलिए चलते हैं और नेक्स्ट स्लाइड टॉक्स अबाउट कि दुनिया में यानी वर्ल्ड लेवल पे जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है, वर्ल्ड लेवल पे शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं। बहुत ही आसान है, केवल हमें देखिए किन किन कॉन्टिनेंट्स को याद रखना है। हमें नॉर्थ अमेरिका याद रखना है, नॉर्थ अमेरिका देखिए नॉर्थ अमेरिका हमें याद रखना है, सेंट्रल अमेरिका और साउथ अमेरिका, उसके बाद सेंट्रल अफ्रीका याद रखना है, उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया याद रखना है। फिर से बता रहा हूं, नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में देखिए नॉर्थ अमेरिका की दो, नॉर्थ अमेरिका में मेक्सिको है, मेक्सिको है, उसके बाद सेंट्रल अमेरिका। तो बेसिकली मेक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में से क्या बोलते हैं, मिल्पा। मिल्खा नहीं, भाग मिल्खा भाग का मिल्खा नहीं, मिल्पा यानी पापा मिल गए, मिल्पा। मेक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में इस शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, मिल्पा, पापा मिल गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए, अब हम नॉर्थ एंड सेंट्रल अमेरिका के बाद हम कहां चले आए, हम चले आए हैं Venezuela and Brazil. Venezuela and Brazil, Venezuela, Venezuela में उसे इस शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को क्या बोलते हैं, हम लोग फोन लगाते हैं तो उधर से आवाज आती है कौन, यही आवाज आती है ना कौन। तो ये देखिए कौन, ठीक है, थोड़ा सा लर्निंग में हेल्प करेगा। कोनुको, तो वेनेजुएला में क्या बोलते हैं इसे? साउथ अमेरिका कंट्री है, कोनुको बोलते हैं। और भाई शादी से पहले रोका होता है, ब्रा, ब्राजील में रोका हो गया, राइट। ब्राजील में शादी से पहले रोका होता है, तो ब्राजील में क्या बोलते हैं इसे? रोका। शादी से पहले रोका होता है, आप लोगों को पता, आप लोगों की भी होगी, मेरी भी हुई है, राइट। चले अगला देखते हैं। अब हम लोग वहां से साउथ अमेरिका से, नॉर्थ अमेरिका हमारा हो गया, साउथ अमेरिका और साउथ अमेरिका सीधे पहुंचेंगे सेंट्रल अफ्रीका। सेंट्रल अफ्रीका में भाई इसे बोलते हैं, बहुत ही ईजी है, सेंट्रल अमेरिका, सेंट्रल अफ्रीका में इसे बोलते हैं, बहुत आसान है। देखिए सेंट्रल अफ्रीका में इसे क्या बोलते हैं, यहां लिख रहा हूं मैं, माँ यानी mummy, sole, S O L E, sole मतलब होता है, आप लोग एक बार देख लीजिए, माँ सोल, माँ मतलब मम्मी और सोल मतलब होता है ओनली, केवल मम्मी। साउथ अफ्रीका में क्या बोलते हैं? माँ सोल, यानी सोल मतलब ओनली और माँ मतलब mummy, only mummy. South Africa में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर क्या बोलेंगे? ओनली मम्मी, माँ सोल, खत्म। चलिए अब हमारे पास हम देखेंगे इंडोनेशिया एंड वियतनाम। इंडोनेशिया और वियतनाम क्या है? ये रहा हमारा वियतनाम, ये रहा हमारा इंडोनेशिया। इंडोनेशिया और वियतनाम क्या है? ये साउथ ईस्ट एशिया की कंट्री है, साउथ ईस्ट एशिया कंट्री है। अब देखिए इंडोनेशिया में से क्या बोलते हैं? लैड, आप लोग जानते हैं लैड, लैड मतलब होता है लड़का, लैड मतलब क्या होता है? लड़का, लैड एन जी, ठीक है। इंडोनेशिया में से क्या बोलते हैं? Lad, L A D, lad. Lad के बाद आप भी लैड हैं, हम मैं भी लैड हूं। लैड के बाद एन लगा दो, ए और एन बचपन से आप लोग लगाते रहे हैं, तो आज लैड से हमेशा पहले एन लगाते थे आप लोग, <laughs> आज लैड के बाद एन लगा दीजिए, उसके बाद जी लगा दीजिए, लैड एन जी। लैड के बाद जो भी आप प्रोनाउंस करना चाहें उसे करें, लेडांग कर लीजिए, जो भी करना। तो लैड एन हम लोग हमेशा पहले लगाते थे, हाँ राइट, लैड से पहले हालांकि ए लगेगा, ए लैड, लेकिन यहाँ पे लैड के बाद ए नहीं लगाना है, एन लगा दो, लैड एन जी, लर्न हो गया आपको। इंडोनेशिया में लेडांग बोलते हैं इसे। वियतनाम, देखिए भाई हम सबको पता है जापान को क्या बोलता है, Japan is known as land of rising sun, right. Sun क्या देता है? रेज। अब देखो जापान, जापान से थोड़ी सी इंस्पिरेशन ले लेगा वियतनाम, राइट। यहां सनराइज होगा तो रे तो यहां भी आएगी ना, तो वियतनाम में से क्या बोलेंगे? शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को वियतनाम में क्या बोलेंगे? रे। आई होप आप लोगों को सेशन, सेशन अच्छा लगा, मजा आया। Thank you so much.